नागरिकता कानून पर सुप्रीम कोर्ट में याचिकाओं पर सुनवाई हुई, जिस पर केंद्र सरकार को नोटिस दिया गया है। अगली तारीख 22 जनवरी के लिए फिक्स की गई है। लेकिन असम से लेकर दिल्ली तक और दिल्ली से लेकर चेन्नई तक लोग सड़क पर उतर आए हैं नागरिकता कानून के विरोध में। आखिर क्यों कर रहे हैं लोग विरोध और सरकार का इस पर क्या मत है, ये यही जानने के लिए हम इस वक्त हैं मुख़्तार अब्बास नकवी के साथ, जो कि राज्यसभा में सांसद भी हैं, केंद्र सरकार में मंत्री भी हैं। सबसे पहले आपसे जानना चाहती हूँ, क्या इस बड़े पैमाने पर हिंसा होगी? क्या आप लोगों ने ये एंटिसिपेट किया था जब बिल बन रहा था या बिल पर जब चर्चा पार्लियामेंट में हो रही?
एनआरसी का प्रोसेस मोदी जी ने आने की आकर के शुरू किया है क्या? 1951 में शुरू हुआ, 71 में उसमें आगे बढ़ा और फिर कांग्रेस के समय में 2003 में जब कांग्रेस की सरकार थी तो सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश किया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद वो प्रक्रिया शुरू हुई। अब आप एक बात ये बताइए, कोई भी देश अपने देश में अवैध घुसपैठियों के जनसंख्या विस्फोट को नज़रअंदाज कर सकता है क्या?
अगर सड़क पर जनता आ रही है, जामिया में बिना परमिशन के पुलिस अगर अंडर एंटर कर रही है, उसके बाद इसके बाद छात्रों को मारा पीटा जा रहा है, सबने देखा ये किस तरह से बर्बरता से मांग, क्या आप इसको जस्टिफाई कर सकते हैं?
अच्छा, क्यों आई है? आप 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 छोड़िए छोड़िए वो बात। अच्छा, मैं आपसे एक एक सवाल, मैं एक सवाल, एक एक सवाल, अरे भाई छोड़िए ना, आप एक सवाल बताइए, क्यों आ रही है? उनको मोदी जी ने जो है वो गोली मार दी, उनको मोदी जी ने जो है वो कह दिया कि तुम्हें हम पढ़ाई नहीं करने देंगे, उनको मोदी जी ने कह दिया तुम्हें हम खाना हमने तुम्हें रोक दिया है, उनको मोदी जी ने कह दिया कि तुम्हें हम रहने नहीं देंगे। आप बताइए ना, बिल क्या है
सरकार एक बिल लेकर आई है जिससे बिल में मुसलमानों को यहाँ से हटाने की जो अनकही साजिश के तौर तरीके पे देखा जा रहा है, जो पार्लियामेंट में बाकी ऑपोजिशन पार्टीज ने भी कहा है, उनका कहना है कि इससे अगर आपने बाहर रखा है मुसलमानों को तो वो नागरिकता से आप उसे बेदखल करना चाहते हैं, स्टेटहुड से आप हटाना चाहते हैं।
ये? अब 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 आप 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 अब आप आ गई उस उस अफवाह से अमन को अगवा करने की उस सारी, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ ना, ये अफवाह यूँ है कि आप बोल रही हैं, आप आप जैसे आप जैसे नहीं, मैं, मैं बता रहा किसने कहा ये सरकार ने बिल में कहाँ लिखा है कि हम मुसलमानों को नहीं रहने देंगे?
जी सर, ये अफवाह क्यों है, मैं यही तो जानना चाह रही हूँ सर, क्यों ना ये इंटरप्रेट वैसे क्यों ना किया जाए, क्योंकि बिल में ये नहीं लिखा कि हम मुसलमानों को शरणार्थी के तौर पर स्वीकार कर रहे हैं।
अरे भाई, आप आप जो है वो सिटीजनशिप बिल को जोड़ रही हैं। सिटीजनशिप बिल और एनआरसी को आप जब जोड़ेंगी और उसको साथ उसका कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा मिला करके और लोगों को गुमराह करेंगी तो लोग गुमराह हो सकते हैं, लेकिन ये गुमराह क्षणिक रहे, ये गुमराही क्षणिक है,
दोनों। तो आप ये कहना चाहते हैं एनआरसी और सी सी ए ए अलग अलग चीजें हैं, दोनों का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं।
बिल्कुल अलग है, अलग है, अलग बिल्कुल को नहीं है। ये सुनिए, सीए जो है वो बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के उन अल्पसंख्यकों के लिए है जो कि बुरी तरह से वर्षों से, दशकों से प्रताड़ित हैं, पीड़ित हैं, उनके साथ जुल्म हो रहा है, अन्याय हो रहा है।
सबको नागरिकता साबित करनी होगी, साबित करने के लिए डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत पड़ेगी। डॉक्यूमेंटेशन ही बहुत लोगों के पास नहीं है और इस वजह से ही एनआरसी में सारा बवाल खड़ा हुआ। यही जानने की कोशिश कर रही हूँ आपसे, एनआरसी और सीएए आप किस हिसाब से अलग करते हैं और ये क्यों ना माना जाए कि एनआरसी में सारे जो हिंदू आए हैं उसको अलग करने के लिए ही CAA लाया गया है ताकि मुसलमान at the end of the day मुसलमान ही बाहर हो जाए।
अच्छा,
ये जो विचारधारा है इससे आप कैसे इनकार कर सकते हैं, ये जानना चाहती हूँ।
ये ये विचार ये विचारधारा जो आप कह रही हैं, ये उन लोगों की विचारधारा है जो कि भय और भ्रम का माहौल पैदा कर रहे हैं।
इसमें सच्चाई नहीं है,
बिल्कुल सच्चाई नहीं है, बिल्कुल एक प्रतिशत, आधी प्रतिशत, ज़ीरो प्रतिशत सच्चाई नहीं है। हिंदुस्तान का, फिर मैं आपसे कह रहा हूँ, हिंदुस्तान के मुसलमानों की जो पुश्तों से यहाँ रह रहे हैं उनकी नागरिकता सौ प्रतिशत सुरक्षित है। उस पर किसी तरह का कोई, अरे भाई डॉक्यूमेंटेशन तो हिंदुओं को भी दिखाना पड़ेगा, इसमें क्या प्रॉब्लम है आपको?
उनको भी डॉक्यूमेंटेशन दिखाना पड़ेगा
किसी भी रूप में एनआरसी के आधार पर इस देश के करोड़ों मुसलमानों की या करोड़ों अल्पसंख्यकों की नागरिकता पर कोई भी प्रश्न नहीं है। ये बात प्रधानमंत्री जी साफ कह चुके हैं, ये बात होम मिनिस्टर साफ कह चुके हैं। इसके बाद अगर कोई कंफ्यूजन कर रहा है तो उसके पीछे की मकसद और मंशा को हमें समझना होगा।
सर। लेकिन 22 यूनिवर्सिटी के छात्र भी सड़कों पर हैं, इसके अलावा आम जनता भी सड़कों पर है। और आपने देखा दिल्ली में पिछले दिनों क्या हुआ, असम में क्या हुआ, पटना में क्या हुआ, चेन्नई में क्या हुआ। तो क्यों नाकामयाब है सरकार ये समझाने में आम जनता को, क्यों नाकामयाब है? अगर वो भ्रम फैला रहे हैं तो क्या आप उनके भ्रम को दूर नहीं कर पा रहे हैं? तो ये भी तो नाकामयाबी है सरकार की।
देखिए क्या होता है कि कभी-कभी जो दुष्प्रचार है वो दुष्प्रचार जो है वो सच्चे प्रचार को डोमिनेट करता है। कभी कहते रहते हैं जो देश में तो जो है वो बहुत डर का माहौल हो गया है, भय का माहौल हो गया है।
सर इसी पे आती हूँ। तो आ, वो तो आ, काम ऐसे हो रहे हैं जिसके बाद ऐसी बातें सामने आ रही है। 370 लेके आए, उस पर भी बात यही हुई। आप जब 370 लाते हैं तो आप कहते हैं कि पूरे देश में समान कानून लागू होना चाहिए, हम इसलिए लेकर आए हैं। और जब एनआरसी करते हैं तब आप ये बोलते हैं कि आप नॉर्थ ईस्ट को छोड़ दीजिए, इनर लाइन परमिट वाले एरिया को छोड़ दीजिए। तो आप अपने मतलब अकॉर्डिंग टू योर कन्वीनियंस आप कानून को कैसे बदल देते हैं, ये समझ नहीं।
According to according to convenience of the constitution, according to to the convenience of the country, जो भी हम कानून या जो भी हम व्यवस्था बना रहे हैं बनाते हैं। लेकिन ये बात आज आज नहीं नहीं, पार्टी पार्टी हमारी जो है वो देश से ऊपर थोड़ी है, देश से ऊपर नहीं है, एक देश से ऊपर नहीं है।
अकॉर्डिंग टू कन्वीनियंस ऑफ पार्टी है ये सरकार है सर, अकॉर्डिंग टू कन्वीनियंस ऑफ सरकार है
हाँ, हमारी पार्टी का कमिटमेंट था और है कि हम जो है वो ये ये चीज़ें करेंगे और हम करेंगे। उसमें हमने कोई हमने हमने चोरी चोरी चुप्पे चुप्पे नहीं किया है।
सर, क्योंकि आप धर्म के आधार पर बांट रहे हैं, समानता का अधिकार है, उसमें आप मुसलमानों को वो अधिकार नहीं दे रहे और आप रिप्रेजेंट करते हैं अपनी गवर्नमेंट में उन लोगों को।
तो आ, आप अच्छा आप बताइए, आप बताइए।
क्या आप तक कोई नहीं पहुंचा ये लेकर कि मेरे मेरी मैं कैसे नागरिक, आपके पास लोग आए हैं?
अच्छा आप मैं मेरे पास मैं मेरे पास नहीं नहीं आप सुनिए, जितना आपको जो शोर शराबा दिख रहा है ना, जितना हंगामा दिख रहा है, जितना आपके मीडिया में जो है जो कुछ झूठी सच्ची कहानियाँ चल रही हैं, वो लोगों के दिमाग में नहीं है। लोगों को ये बात यकीन है कि मोदी हमारे सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, संवैधानिक अधिकारों की सुरक्षा के प्रति प्रतिबद्ध हैं।
एक आखिरी सवाल, मुसलमानों में देश में डर का माहौल है और ये डर का माहौल बनाने के पीछे पिछले तीन चार लेजिस्लेशन से जो आपकी सरकारें लेके आई हैं, जैसे 370, ट्रिपल तलाक बिल, अयोध्या के बाद जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया उसके बाद, और फिर अब फाइनली आप लोग ये CAA लेके आ रहे हैं। क्या आप प्रतिनिधि हैं उनके, इस सरकार में हैं, आप तक किसी लोग, कोई लोग आए हैं ये चिंता जाहिर करने के लिए?
बिल्कुल आते हैं, मुझ-, मुझसे रोज़ रोज़ जो है कम से कम तीन से चार सौ लोग मिलते हैं, उसमें समाज के सभी होते हैं, मुस्लिम भी होते हैं। किसी ने नहीं, मैं बता रहा हूँ ना, डर आप, आप लोग फैला रहे हैं, डर उन्होंने नहीं जाहिर किया।
डर जाहिर किया?
डर जो है वो आप लोगों के जो एक प्रेजुडिस माइंडसेट और एजेंडा है उसकी वजह से हो रहा है कुछ लोगों में। लेकिन क्या इस देश के मुसलमानों को सरकारी नौकरियां नहीं मिल रही हैं जब से मोदी जी आए? इस देश के मुसलमानों को एजुकेशनल एम्पावरमेंट नहीं हो रहा है, इस देश के मुसलमानों को का जो है वो रोज़गार नहीं बढ़ रहा है, जैसे समाज के सभी वर्गों को।
ऑल पार्टी मीटिंग करेंगे, वापस ऑपोजिशन के पास आप लोग जाएंगे या जैस का तस जैसे जो दो तकरार की स्थिति है वही रहेगी?
देखिए, देखिए जो, जो, जो भी ज़रूरत होगी, कोई हम जो है हम डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ पर विश्वास करते हैं, जो भी ज़रूरत होगी, अमन, शांति, भाईचारा हमारी सरकार की प्रायोरिटी है, मोदी जी की प्रायोरिटी है। और उसके लिए हमेशा हम अपील करते रहे हैं कि अपोजिशन को अपने एजेंडे से बाहर आकर के देश में बिखराव और टकराव का माहौल ख़त्म करने की कोशिश में हमारा साथ देना चाहिए। और हम किसी आंदोलन से डरने वाले नहीं हैं, किसी आंदोलन से हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। आंदोलन होते हैं, होने भी चाहिए, ये तो डेमोक्रेसी का हिस्सा है।
कोर्ट
देखिए, डेमोक्रेसी में आप सहमत हो सकते हैं, असहमत हो सकते हैं, ये आपका ये अधिकार है। लेकिन असहमति और सहमति के बीच में ये भय और भ्रम का भूत खड़ा करके और हिंसा नहीं हो सकती, हिंसा अनएक्सेप्टेबल है।
सर, कोर्ट ने नोटिस दिया है केंद्र सरकार को, 22 तारीख को सुनवाई है। अगर कोर्ट इस पर सख्त रुख अख्तियार करते हैं और कानून पर सवाल खड़े होते हैं तो क्या सरकार वापस लेने के लिए तैयार है?
देखिए, हम अगर अगर मगर पे तो हम कोई जवाब देते नहीं। अब आप लोगों ने दिक्कत क्या किया ना, ये लोगों में जो भ्रम कैसे फैला हुआ, अगर ये होगा तो अगर ऐसे हो जाएगा तो अगर वैसे हो जाएगा, ऐसे अगर हो जाएगा, तो अभी जो याचिका है कोर्ट में जो जवाब देना है सरकार देगी।
70 याचिकाएं।